तो चलिए दोस्तों, लेके आया हूँ एक और ज़बरदस्त वीडियो आप लोगों के लिए। अगर दोस्तों आप मेरे YouTube चैनल पर नए हो तो YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। मेरे YouTube चैनल का नाम है Tanishamobile. दोस्तों आज का जो वीडियो बना है बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बना है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो देखिए, ये मेरे पास रेडमी का फ़ोन है, रेडमी के एट मॉडल है, रेडमी एट मॉडल है इस फ़ोन का नाम। और इसमें दोस्तों जैसे कि आप लोग देखे हैं कि इसका जो है, इसका कलर ऑटोमेटिक ख़त्म होते जा रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसके ऊपर से हम sticker लगाने जा रहे हैं ताकि इसका जो पैंट उड़ गया है, यानी यानी कि पैंट ख़त्म हो गया इसका, तो उसको कवर कर देगा ताकि आपका फ़ोन में पता नहीं चलेगा कि आपका फ़ोन का पैंट उड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये पैंट जो उड़ जाता है रेडमी के फ़ोन, रेडमी एट में अक्सर फ़ोन में ये पैंट उड़ जाता है और इसके लिए कुछ करना ज़्यादा नहीं है। इसमें सिंपल सी है, कोई मोबाइल दुकान पे जाना है और एक sticker लगवा लेना है। इससे होगा क्या, सो कि आपका जो पैंट उड़ा हुआ है इसके ऊपर से sticker आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं इसको हम लगा रहे हैं, इसमें पैंट उड़ा हुआ है, इसके ऊपर से हम sticker लगा रहे हैं और जब sticker लग जाता है तो उसके बाद इस पर कुछ पता चलता है। जैसे कि आप देख रहे हैं इस फ़ोन को, इस पे ऊपर sticker आ गया है और इसको करना क्या है कि इस पे हॉट गन से इसको साइड से इसको हिट मार के चिपकाना है, उसके बाद कटिंग कर देना है साइड साइड से। इसका कैमरा के पास कटिंग कर देना है, चार्जिंग पिन के पास कटिंग कर देना है और स्पीकर के पास कटिंग कर देना है और जहाँ से सिम इसका निकलता है वहाँ से कटिंग कर देना है आराम से। और इसमें होगा क्या कि जो पहले से पेंट उड़ा हुआ था तो अच्छा फ़ोन नहीं लग रहा था। इसमें आप देखिए, इसमें इसके ऊपर sticker आ गया है तो बहुत ही ज़बरदस्त बन गया, इसका लुक भी चेंज हो गया फ़ोन का और इसका पेंट भी उड़ा हुआ था वो ढक गया। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में sticker जो चिपका हुआ कितना अच्छा लग रहा है। अब अब इसमें कैमरा के पास हम कटिंग करने जा रहे हैं। ये देखिए इसका यहाँ कैमरा है और कैमरा वाला जब कटिंग करना है तो इसमें कैमरा के पास थोड़ा हीट ज़्यादा से मार दीजिए ताकि वहाँ पर पता चलेगा कि यहाँ पर कैमरा है, कितना दूर में इसका कैमरा है, उस उतना दूर को उसको पूरा कटिंग कर देना है। इसके बाद इसके नीचे में जस्ट नीचे में फिंगरप्रिंट है और इसके जस्ट ऊपर एक फ्लैश लाइट है।
तो कैमरा के पास और फिंगरप्रिंट के पास जो है ये पता चल जाता है कि यहाँ पर फिंगरप्रिंट है और कैमरा है। बट आपका फ्लैश लाइट है, फ्लैश लाइट के
फ्लैश लाइट के पास आपको पता नहीं चलेगा क्योंकि फ्लैश लाइट अंदर होता है, यानी कि इसका जो बैक पैनल होता है, बैक पैनल के अंदर ही फ्लैश लाइट होता है, तो ऐसे में आपको पता नहीं चलेगा। ये देखिए हम इसको फिंगरप्रिंट को कटिंग कर रहे हैं, तो फिंगरप्रिंट तक तो ठीक है, यहाँ तक तो पता चल जाएगा, बट आपका जो फ्लैश लाइट होता है इस कैमरा के जस्ट ऊपर है फ्लैश लाइट, जो पता नहीं चलेगा। और ये जो है फिंगरप्रिंट वो पता चल रहा था, इसको हम कटिंग कर दिए। तो अगर आपका फ्लैश लाइट पता नहीं चलता तो क्या करिए, स्क्रीन ऑन करके इसका फ्लैश लाइट जला लीजिए, उसके बाद इसका कटिंग करिए। जैसे कि आप देख रहे हैं हल्का हल्का सा इसमें फ्लैश लाइट पता चल रहा है, इसके चारों तरफ से हल्का हल्का कटिंग कर दीजिए। इसके बाद फ्लैश लाइट को बंद कर दीजिए, नहीं तो आपके आँख पे इसका रोशनी पड़ेगा। और इसके बाद जैसे कि देख रहे हैं इसका रोशनी कितना आ रहा है, वीडियो में भी आप देख सकते हैं। चलिए इसका रोशनी बंद हो गया और इसको कटिंग करके आराम से हटा दीजिए ताकि आपका फ्लैश लाइट भी यूज में आएगा। उसके बाद क्या करिए, इसका चार्जिंग पिन है और ईयरफोन का जैक है, स्पीकर है, सारा जगह से उसको कटिंग कर दीजिए। और इसका माइक भी होता है, माइक भी कटिंग करना पड़ेगा। एक बार ऐसा आया है मेरे पास प्रॉब्लम कि कोई दुकानदार sticker लगाया था बट उसमें माइक का काटना भूल गया था, बाकी सारा कुछ काट तो दिया था बट माइक काटना भूल गया था। कस्टमर बोलने लगा कि इसका माइक नहीं काम करता है, तो इसमें तो माइक ढका हुआ था, उसका छेदा तो काम तो नहीं करेगा। तो ये सब थोड़ा ध्यान से अगर आप लगाते हैं तो थोड़ा ध्यान से लगाइए ताकि कस्टमर का कोई शिकायत नहीं आए। ये देखिए ये स्पीकर का था, स्पीकर भी कटिंग हो गया और एक रह गया एयरफोन और माइक। सिम ट्रे भी काट दीजिए अगर कस्टमर बोलता है तो, अगर नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इस सब फ़ोन में सिम बार बार खोलना और निकालना अच्छी बात नहीं होता है। तो बहुत सारा कस्टमर ऐसा होता है कि सिम ट्रे तो कट कटिंग करवा लेते हैं और, और बहुत सारा कस्टमर ऐसा होता है कि सिम ट्रे के पास कटिंग नहीं करवाते हैं। यहाँ पे देखिए इसका माइक है, इसका छेदा माइक का पता नहीं चल रहा। अगर माइक का छेदा इसको पता नहीं चल रहा है तो इसको कवर में लगा दीजिए, फ़ोन को फ़ोन को कवर में लगा दीजिए। उस कवर में इसके माइक के जस्ट ऊपर इसका कवर।